नमस्कार फ्रेंड, discussion के लिए है हमारे पास M'Naghten Rules एक टर्म्स, जो कि अगर देखा जाए तो रिलेशन जो है इसका इंडियन पीनल कोड में वो section 84 के साथ इसका बनता है। ये जो रूल थे दोस्तों वो ब्रिटिश जजेस के द्वारा फ्रेम किए गए थे और जिस केस में फ्रेम किए गए थे वो केस आपकी स्क्रीन पे है। इस रूल के जरिए दोस्तों जो मेंटली डिस्टर्ब आदमी होते हैं, अगर वो किसी तरह का क्राइम कर देते हैं तो उसमें जो सिचुएशंस अराइज होती हैं उनको सोल्व करने की कोशिश की गई। जैसे कि मैंने कहा कि ये रूल्स जो हैं वो इंग्लैंड के कोर्ट ने फ्रेम किए और केस का नाम भी आपको बता दिया। अब देखते हैं कि ये जो रूल्स फ्रेम किए गए थे उसका जो फैक्ट्स थे इस केस में वो क्या थे। तो इसमें दोस्तों डैनियल M'Naghten नाम का एक पर्सन होता है जो कि स्कॉटिश यानी स्कॉटलैंड से बिलोंग करता है। वो जो है उस वक्त के ब्रिटिश प्राइम मिनिस्टर के सेक्रेटरीज को ये समझ के शूट कर देता है और मार देता है कि भाई ये ब्रिटिश प्राइम मिनिस्टर है। ऐसा करते वक्त उसकी जो मनोस्थिति है या मानसिक स्थिति है वो ठीक नहीं होती है और बाद में उसको इनसैनिटी के ग्राउंड पर छोड़ भी दिया गया कि भाई इसकी जो मानसिक स्थिति थी वो ठीक नहीं थी और उस मानसिक स्थिति के चलते ही इसने ये अपराध किया है, इसलिए इसको छोड़ दिया जाए। और जो उसके केस में मेडिकल एविडेंसेस लिए गए तो उनसे भी ये साबित हुआ कि भाई बाकी इसकी जो सिचुएशन थी वो इस तरह की थी कि जहाँ पर ये चीज़ों को समझ नहीं पाया और इसमें जो मॉर्बिड डेल्यूजन एक टर्म उन्होंने यूज़ की कि भाई उसका ये शिकार है। तो इसमें जो हाउस ऑफ लॉर्ड्स था उसमें बड़ी चर्चा हुई इस बात को लेकर कि भाई इस तरह से कोई भी छूट सकता है, यानी किसी का कत्ल करके बाद में वो डिफेंस ले ले कि भाई मैं जो हूँ मेंटली अपसेट हूँ और उसी कंडीशन में मैंने ये क्राइम कर दिया इसलिए मुझे छोड़ दिया जाए। तो इसको लेकर फिर रूल्स फ्रेम किए गए। तो ये जो मामला था फिर हाउस ऑफ लॉर्ड में चर्चा का विषय बन गया और उसमें फिर ये कहा गया कि भाई ये जो मैटर है इसको 15 यानी 15 जजेस को रेफर किया जाए। और फिर उन्होंने इस तरह के रूल्स फ्रेम किए कि अगर कोई मेंटली इल है और उस वक्त वो क्राइम कर देता है तो उसके लिए क्या-क्या कंडीशन होनी चाहिए। और इन्हीं रूल्स को M'Naghten Rule कहा गया, जिन्होंने कि मॉडर्न वर्ल्ड में इनसैनिटी को लेकर अगर कोई क्राइम करता है तो उसमें उसको डील कैसे किया जाए, वो जो एक नियम कह लीजिए, कानून कह लीजिए, उसको स्थापित करने की बड़ी सहायता की। तो रूल नंबर फर्स्ट था इसमें कि अगर कोई अक्यूज्ड क्राइम करते वक्त ये मानसिकता रखता है कि भाई वो जो कर रहा है वो गलत है या वो कॉन्ट्रेरी टू लॉ है, तो फिर उसको उसकी सज़ा मिलेगी अनटिल अनलेस कि वो किसी मानसिक बीमारी से पीड़ित है। रूल नंबर टू में ये कहा गया कि जो ज्यूरी है वो जनरली हर आदमी को सेन समझेगी, यानी कि वो ये मानेगी कि हर आदमी जो है सेन है, सही है उसकी मेंटल कंडीशन। बट अगर किसी को ये प्रूव करना है कि भाई इसकी मेंटल कंडीशन जो है ठीक नहीं है, तो फिर उसे ये सब चीज़ें प्रूव करनी पड़ेंगी कि जब ये क्राइम कर रहा था तो इसे नहीं मालूम था कि ये क्या कर रहा है, या ये कॉन्ट्रेरी टू लॉ है, यानी ये कानून के अगेंस्ट है। रूल नंबर थ्री जिसमें कि अक्यूज के लिए कहा गया कि भाई अगर उसे पता है कि वो क्या कर रहा है और अगर उसे ये भी पता है कि वो कॉन्ट्रेरी टू लॉ है तो उसको पनिशमेंट मिलेगी। और इसमें कहा गया कि जो ज्यूरी है उसका काम है ये डिसाइड करना कि ये जो आदमी है ये इसने जब क्राइम किया था तब ये कैसा था, यानी कि इसको पता था कि ये क्या कर रहा है या क्या नहीं कर रहा है, क्या इसको पता था कि ये जो मैं कर रहा हूँ ये कानून के अगेंस्ट है, ये सब जो है वो सिर्फ ज्यूरी ही डिसाइड कर सकती है। रूल नंबर फोर के जब भी कोई एक्यूज्ड ये डिफेंस लेता है कि भाई उसकी मानसिक स्थिति जो थी वो ठीक नहीं थी ऐसा करते वक्त, तो उसमें फिर जूरी ये देखेगी कि भाई इसको महसूस क्या हुआ। जैसे मान लीजिए अगर मुझे ये महसूस हो रहा है मानसिक मेरी स्थिति ख़राब होने की सिचुएशन में कि भाई कोई मेरे पर हमला कर रहा है और मेरी जान लेने की कोशिश कर रहा है, तो मैं उसके एवज़ में या उसके डिफेंस में मैं उसकी जान लेता हूँ तो वो तो थोड़ा बहुत जस्टिसेबल हो जाएगा। पर मान लीजिए कि अगर कोई मुझे गाली दे रहा है या मेरा कोई कैरेक्टर असैसिनेशन कर रहा है, तो अगर उस सिचुएशन में उसको मैं मार देता हूँ तो फिर वो गलत हो जाएगा। पांचवा रूल ये था कि भाई जो मेडिकल एक्सपर्ट है जो इनसेनिटी को जज करेगा वो सिर्फ ट्रायल में ही नहीं होना चाहिए, वो उससे पहले की भी उसकी परिस्थिति, जो मरीज़ है उसकी परिस्थितियों को जानता होना चाहिए। यानी कि ऐसा ना हो कि भाई एक बंदा आ गया और उसने ट्रायल में एक्यूज्ड को देखा कि भाई इसकी मानसिक स्थिति ठीक नहीं है और वो अपनी राय बना दे उस पर, यानी कि ट्रायल से पहले की जो उसकी लाइफ है उसके बारे में भी उस मेडिकल प्रैक्टिशनर को नॉलेज होना चाहिए। और अगर ऐसा नहीं है तो फिर वो आदमी जो एक्यूज्ड की कंडीशन थी at the time of committing crime, कि जब वो क्राइम कर रहा था उस वक्त की जो कंडीशन थी उसकी, फिर वो उस पर कोई अपनी जजमेंट इफेक्टिवली पास नहीं कर सकता जो कि ये डिसाइड करने में मदद करे कि भाई ये जो एक्यूज्ड है ये वाकई मानसिक रोग से पीड़ित है कि नहीं है और उस सिचुएशन में रहते हुए इसने अपराध किया है या नहीं किया है। और साथ में इसमें एक बात और कही गई कि अगर मान लीजिए एक्यूज्ड जो है वो फैक्ट को एडमिट कर लेता है तो उस सिचुएशन में इस तरह का जो मेडिकल प्रैक्टिशनर होगा कि जो सिर्फ ट्रायल पे देख रहा हो उसे, तो फिर उसका एक साइंटिफिक जो वेटेज है वो लिया जा सकता है। बट अगेन इस सिचुएशन को मैटर ऑफ राइट जो है क्लेम नहीं किया जा सकता। तो यहाँ पर एक बात का ध्यान रखिएगा दोस्तों कि शायद आपको लगे कि भाई ये रूल्स तो हम जानते हैं कि इसी तरह से होता है, आज तो इसी तरह से होता है या पचास साल सौ साल पहले, पर ये जो केस है वो 1843 का है। तो उस वक्त सिचुएशन जो थी इतनी ज़्यादा क्लैरिफाइड नहीं थी उन लोगों के लिए जो कि किसी तरह की मानसिक बीमारी से ग्रसित हों और अगर वो किसी तरह का कोई गंभीर अपराध कर देते हैं तो उन पर जो कोई एक इफेक्टिव या कंक्लूडिंग चीज़ जो नहीं थी, इसलिए ये रूल्स सेट किए गए थे जो कि आज मॉडर्न वर्ल्ड का जो एक लीगल सिस्टम है उसमें इनको अप्लाई किया जाता है।